ये मंदिर परिशन है भगवान श्री गडेश का जो की लोहटिया में इस्थित है वाराटसी के मैदागिन चेत्र के लोहटिया चेत्र में इस्थित है और ये बहुत ही प्रसद्ध मंदिर है भगवान श्री गडेश का महादेव की नगरी काशी में उनके पुत्र भगवान श चतुर्थी के दिन विशेश पूजा अर्चना का मात्व है काफे दूर दूर से लोग आते हैं और यहां इतनी भीड होती है कि दर्शन कर पाना भी सबके लिए संभों नहीं हो पाता है तो इस बार गड़ेश चतुर्थी के दिन आप इस प्रकार से दर्शन कर सकते हैं इस व प्रसिद्ध है और इस मंदर का इत्यास अत्यंत ही प्राचीन है यहां भगवान श्री गड़ेश की जो प्रतिमा है वो स्वैंभू है और यह मंदर 40 खंभों पर तिका हुआ है जो कि हिंदू संस्कृती के अनुसार बहुत ही शुब माना जाता है विग्न हर्ता श्री गड श्री गड़ेश के सिंदूरी रंकी प्रतिमा के दर्शन वह पूजन से सभी रुके हुए कारे जल्द ही पूरे हो जाते हैं और तरक्की की रहा भी आसान हो जाती है गनपती जी यहां अपनी पत्नी रिद्धी सिद्धी और पुत्र शुब और लाप के साथ यहां विराज अनाधिकाल से यह मंदर यहां पर इस्थित है एक मानिता के अनुसार एक समय बाबा विश्वनाजी के पास से गंगा का प्रवाह होता था मागंगा के साथ साथ मंदाकनी नदी का भी अस्थित्व था काशी में उसी समय भगवान गनपती की यह प्राक्टिक प्रतिमा नद जो कि अध्यन्त ही अध्भुत वा आलोक एक्षवी है गनपती जी के त्री नेत्र होने के कारण इस मंदर का महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है मानिता है कि यहां आने वाले हरभक्त की जोली भगवान गनपती जी अवश्य ही भड़ते हैं भगवान गनपती यहां अपने पूरे परिवार के साथ विराजमान है और जैसा कि हम सभी जानते हैं यह भगवान श्री गड़ेश का जो प्रिय भोग है वो लड़ू है और भग भगवान श्री गड़ेश का जो विसीज दिन है वो बुद्धवार ही माना गया है यह मंदिर की पता का तुहज जिसके दर्शन आप करते हैं माग मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को संकस्टी चतुर्थी कहा जाता है और उसी दिन प्रतम देवादी देव भगवान श्री गड़ेश का विरभाव हुआ था इसी कारण संकस्टी चतुर्थी को यहाँ पर विशेश रूप से पूजा अर्चना की जाती है और गणपती भगवान का जनमुस्व भी उसी दिन मनाया जाता है काशी में बाबा विश्णात मंदर के पास ही यह मंदर इस्तित है और यहाँ भादों माग के महीने में भी भव्य मेला लगता है चौत के दिन जिसे गड़ेश चतुर्थी के नाम से जाना जाता है बहुत दूर दूर से श्रधालू यहाँ आते हैं दर्शन प्राप्त करते हैं भगवान श्रे गड़ेश की विशेश पूजा अर्चना करते हैं गड़ेश चतुर्थी के दिन भगवान के इस त्रीनेत्र रूप की उपासना से भक्तों के जीवन की सभी वेगनबादाएं दूर हो जाती हैं इस मंदिर में प्रतिदिन श्रधालू आते हैं जो कि अपने नित्ति पूजा करते हैं और इस मंदिर से भगवान श्रे गड़ेश का आश्रवाद प्राप्त करते हैं मंदिर का जो प्रांगण है वो बहुत ही विशाल है और इस मंदिर का जो आर्किटेक्ट्चर है वो सुन्दर है भव्यता है और इस मंदिर में आने से आपको एक पॉजिटिव अनरजी फील होती है प्रभू के दर्शन मात्र से दिव्य आलोक एक दर्शन से आपको भवान का आशिवात प्राप्त होता है यदि आप काशी आते हैं तो बाबा विश्णात के दर्शन के साथ साथ बड़ा गड़ेश दर्शन करना भी परम आवश्यक है क्योंकि इस त्रिनेत्र रूप भारी भगवान श्री गड़ेश के दर्शन से आपकी बंद किसमत खुल जाती है और अपने भगतों के सभी संकुटों को दूर करते हैं मंदिर के ठीक पीछे और भी विग्रह विराजमान हैं और साथ साथ महादेव जी के भी रूप यहां पर उपस्तित है जो कि आनल देश्वर महादेव के नाम से जाने जाते हैं काशी में संपून काशी में 56 विनायक हैं जिसमें बड़ा ग्रेश सरुपतम माने गए हैं और मुख्य रूप से इनकी पूजा हुआ अर्चना की जाती है यह मंदिर लोहटिया छेत्र में इस्तित है जो कि काशी का एक बहुत ही बिजी इस्तान है और काशी विशनात मंदिर जी के थोड़ी ही दूरी पे यह मंदर अधित है तो यदि आप काशी दर्शन करने आते हैं बाबा विश्वनात के तो आपको साथ साथ बड़ा ग्रेश दर्शन करना बहुत ही शुप माना जाएगा और आपको यहां पर अवश्य ही आना चाहिए और भवान श्री गड़ेश के इस लूप के दर्शन करने प्राशी में उपस्ते सभी मंदिर का एक अतिन्ती प्राशी में इत्यास है और यहां के जो अधिकतर मुर्टियां हैं यहां पर जो अधिकतर मंदिर हैं वो स्वैंभू हैं तो इससे यहां के मंदिरों देवताओं की जो महत्र है और भी अधिक बढ़ जाता है और वास्तो में जब आप मंदिरों के दर्शन करते हैं यहां पर आते हैं तो एक जो आपको energy मिलती है वो कहीं और महसूच नहीं कर जा सकती है काश्री में जब में आएं तो इन अपकैंबरों के दर्शन बहुंद करें भभवान का आर्श्रवाद most भगवान श्री गडिश की जो विशाल प्रतिमा है उसके दर्शन से आपके बिगडिर हुए कारे भी जल से जल बन जाते हैं इस वीडियो के माध्यन से मैंने भगवान श्री गडिश के स्ट्री नेत्र रूप भारी प्रतिमा के दर्शन कराने की कोशिश की है और मंदिर के कुछ विशेस्ताओं के बारे में बताने की का प्रयास किया है यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए इसकी प्रगार के अने वीडियो देखने के लिए और आशा करते हुँ कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा जल से जल इस मंदिर में आए और भगवान श्री गडिश का स्व के हादिक शुब कामना हैं ओम गम गडपते नमहा हर हर महा देए